Hello friends, welcome back to my new video. आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ new टाटा का नया मॉडल जो कि cowl में रहने वाला है, new tata 2823 cowl जो कि आपकी स्क्रीन के सामने है। आज हम इसके प्राइस और इसके इंजन के बारे में डिस्कस करेंगे। ये गाड़ी आपको कितने की माइलेज देगी और इसमें आपको क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलेंगे उसके बारे में आज हम पूरी डिस्कस करेंगे। अगर आप कोई भी कमर्शियल व्हीकल लेने की सोच रहे हो तो ये वीडियो आपके काफ़ी काम की हो सकती है। सबसे पहले हम मैं आपको इसका व्यू बताऊंगा पूरा का पूरा, ड्राइवर साइड, कंडक्टर साइड और फ्रंट से। सबसे पहले हम बात करेंगे फ्रंट से, तो यहाँ पे आपको प्यारी सी बैजिंग मिल जाएगी 2823 की फ्रंट में, और यहाँ पे आपको दो हैंडल मिल जाएंगे। प्यारी सी बैजिंग आपको टाटा की मिल जाती है और लोगो प्यारा सा आपको मिल जाएगा यहाँ पे, और ब्लैक कलर में टाटा की बैजिंग देखने को मिल जाती है। और नीचे की तरफ आपको दो बम्पर मिलेंगे, दोनों के दोनों बम्पर आपके लोहे के रहने वाले हैं, ऊपर में और नीचे में। और सिंपल से आपको हेडलाइट देखने को मिल जाएंगे विद पार्किंग के साथ। आप स्पेयर भी लगा सकते हो, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है एक्स्ट्रा लगवाने के लिए। और सिंपल से आपको साइड इंडिकेटर देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको टो करने के लिए बम्पर के अंदर की मिल जाती है, जो कि टो की आपको, जिसे आप आमतौर पे हुक बोलते हो। और यहाँ पे आपको एक्सीलेटर पैडल के साथ इसमें सबसे मेन चीज़ आपको क्रूज कंट्रोल देखने को मिल जाएगा। सबसे मेन जेके के आपको ये टायर्स मिल जाएंगे। ये आपकी 10 चक्का में गाड़ी आपकी रहने वाली है। मैं आपको इसके बारे में अब बताता हूँ। यहाँ पे आपको जो एयर फिल्टर असेंबली है, BS6 Phase 2 गाड़ी रहने वाली है, इसीलिए इसकी एयर फिल्टर असेंबली है वो सीधी की सीधी आपके कंडक्टर साइड टायर के आसपास कर दी गई है। इसका जो टाटा ने थोड़ा सा जो इसका साइड इफेक्ट आपका रहने वाला है वो ये होता है, अगर आपका बाय the way कल को यहाँ पे आपका टायर ब्लास्ट होता है तो सीधा इफेक्ट आपका यहाँ पे जो कि आपका ये प्लास्टिक का रहने वाला है एयर फिल्टर असेंबली डैमेज कर देगा पूरी की पूरी। मेन चीज़ यही है, इसको थोड़ा सा और टाटा को मॉडिफिकेशन करना चाहिए। और यहाँ पे आपका जीपीएस रहने वाला है। और इसमें आपको जो इंजन मिलेगा वो आपको क्यूमिन्स का मिल जाता है। और यहाँ पे आपका डीजल फिल्टर रहने वाली है, जो कि आपकी काफ़ी आपका देखने को काफ़ी क्यूट सा लगता है, मतलब अम्ब्रेला इंजन बोलते हैं इसको हम जो आमतौर पे। और इसमें आपको 12 वोल्टेज की बैटरी मिल जाती है, दो बारह बारह टोटल आपका 24 वोल्ट आता है इसमें। और यहाँ पे आपके जो मेन फ्यूज़ है वो बोलते हैं। कई बार गाड़ी में ऐसा होता है, दिक्कत आती है कि आपकी पूरी लाइट्स आपकी चली जाती है, मतलब चाबी स्विच लगाते हो और आपके मीटर में कोई लाइट्स नहीं आती है। कई मैकेनिक के पास जाते हैं, मैकेनिक वो समझ नहीं आता। सबसे मेन प्रॉब्लम होती है यहाँ पे आपका 400 वोल्टेज का यहाँ पे फ्यूज़ होता है, और यहाँ पे आपको वो मतलब उड़ जाता है यहाँ से, और सभी की आपकी सारी लाइट्स चली जाती है। और यहाँ पे आपको मेन कट और स्विच मिल जाएगा। पहले आपने देखा था आपके पास जो गाड़ियाँ होती थी BS6, उसमें आपको बड़े-बड़े से एयर टैंक मिलते थे, लंबे लंबे से।
यहाँ पे आपके लगे होते थे वो पूरी चैसी में, आपको यहाँ कहीं नहीं दिखेगा। पूरी गाड़ी में आपको कहीं आपको दिख रहा तो कमेंट करके ज़रूर बताना। अब मैं बताऊंगा वो एयर टैंक आपका कहाँ है। वो एयर टैंक आपका यहाँ पे मिल जाता है बैटरी के ठीक नीचे। ओनली वन एयर टैंक मिलेगा, जिसकी कैपेसिटी आपकी काफ़ी ज़्यादा बड़ी रहने वाली है, सारी की सारी इसमें आएगी। और इसमें आपको यहाँ पे 75 नंबर गियर बॉक्स देखने को मिल जाएगा यहाँ पे। और जो आपका स्पेयर व्हील है वो आपका चैसी के अटैच होगा कंडक्टर साइड हाफ में। और यहाँ पे आपको सेफ्टी के तौर पे एबीएस, काफ़ी सारे एबीएस के मॉड्यूल्स देखने को मिल जाएंगे। एबीएस मॉड्यूल्स हैं। टाटा ने काफ़ी मतलब अच्छा सेफ्टी के पर्पज़ में हमेशा ही टाटा आपका काफ़ी आगे रहा है। और यहाँ पे आपको बैक एलईडी लाइट्स देखने को मिल जाएंगी, फुली एलईडी आपके यहाँ पे बॉयस आर पार सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं। इस तरह के आपके बॉयस आर पार सेंसर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। पीछे भी मेरे यही गाड़ी खड़ी है। अब बात करेंगे हम इसके कंडक्टर साइड की, तो यहाँ पे आपको बड़ा सा डीजल टैंक देखने को मिल जाएगा, जिसकी कैपेसिटी आपकी 360 लीटर रहने वाली है। और यहाँ पे 65 लीटर का आपका यूरिया टैंक रहने वाला है। और यहाँ पे आपका बताया गया है no diesel no water only DEF diesel exhaust fluid. और इसमें यहाँ पे आपका जो कि फ़िल्टर रहने वाला है आपका यूरिया का। इसमें आपको जो प्रोपेलर शाफ्ट मिलेगी वो आपको तीन पार्ट्स में मिलेगी, एक, और यहाँ पे आपको जॉइंट मिल जाएगा दो, तीसरी स्लिप जॉइंट के साथ आपको मिलती है। और यहाँ पे आपके जो कि एयर ब्रेक के कुप्पे, आपको जिस तरह से बोलते हो कुप्पे। और यहाँ पे आपका ब्रीजर मिल जाता है क्रोन का। देख सकते हो कितनी लंबी गाड़ी है ये आपकी, वहाँ से लेके सीधी वहाँ तक। इसमें आपको दो डीजल टैंक मिल जाएंगे, 360 लीटर, 360 लीटर। ये आपका ऑप्शन मिलता है 32 फीट गाड़ी में आपको मिल जाता है। दोनों तरफ आप देख सकते हो। और यहाँ पे आपको जो गेज मिलेगी, यहाँ पे आपकी डीजल गेज आपको देखने को मिल जाएगी। इसमें आपको क्रूज़ कंट्रोल मिल जाएगा, एयर वेंट्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ से इसका ये टर्बो चार्जर। अब हम बात करेंगे इसके ex shoroom price और इसकी गाड़ी की GVW के बारे में। ये गाड़ी अपना ग्रोस व्हीकल वेट कितना पास करेगा और ये गाड़ी आपके कितने टन पास होगी। इससे पहले मैं आपको इसका मीटर बता देता हूँ एक बार। यहाँ पे आपका प्यारा सा इसका मीटर देखने को आपको मिल जाएगा और प्यारा सा स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है आपको। यहाँ पे टाटा की बैजिंग आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आपको काफ़ी सारे कंट्रोल्स देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको इनके कंट्रोल्स के बारे में जानना तो कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं आपको बताऊंगा। और यहाँ पे आपको जो क्रूज़ कंट्रोल का ऑप्शन है वो यहाँ पे दिया गया है। अगर आपको किसी भी गाड़ी के बारे में जानना हो या किसी की गाड़ी की डिटेल लेनी हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं उसके बारे में आपको पूरी की पूरी वीडियो बता बना के बताऊंगा। अब बात करते हैं इसकी प्राइस की।
इसका जो आपका एक्स शोरूम प्राइस रहने वाला है वो आपका तैंतीस लाख सतवंजा हज़ार इसका आपका एक्स शोरूम प्राइस रहने वाला है। और जो इसमें आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी वो आपको करनी पड़ेगी छः लाख इकहत्तर हज़ार आपको इसमें डाउन पेमेंट करनी पड़ती है। और इसमें आपका टोटल लोन जो हो जाएगा वो आपका छब्बीस लाख का इसमें टोटल लोन हो जाएगा। और इसमें इसकी जो मंथली आपकी ईएमआई बनेगी वो आपकी तिरसठ हज़ार इसकी मंथली ईएमआई बनती है। अब बात करेंगे इसके इंजन के बारे में, तो इसमें आपको छः सिलेंडर का इंजन देखने को मिल जाएगा जो कि आपका रहने वाला है 5.6 लीटर का आपको इंजन मिलेगा। छप्पन सौ सीसी का इंजन ये रहने वाला है। अब बात करेंगे इसके बॉडी लेंथ की, तो इसमें आपको पांच ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। मिनिमम आपका 22 फीट रहने वाला है, उसके ऊपर आपका 24 फीट, 26 फीट और 28 फीट, मैक्सिमम आपका 32 फीट रहेगा। पांच ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। और कंपनी वारंटी देती है आपको तीन साल की, इसमें आपको वारंटी देती है तीन लाख किलोमीटर के ऊपर आपको प्रोवाइड करती है। अब बात करेंगे जो कि इसमें आपको क्लच दिया गया है, तीन सौ पचानवे एम एम डाई के साथ आपको इसमें क्लच मिलता है। छः सिलेंडर आपका इंजन रहने वाला है, दो सौ सत्ताईस हॉर्स पावर का आपका ये इंजन रहेगा और जो कि माइलेज देगा आपकी पाँच से छः किलोमीटर पर लीटर के ये माइलेज आपको प्रोवाइड करता है कंपनी के कहने के हिसाब से। और इसमें फीचर की बात करेंगे तो आपको पावर स्टीयरिंग देखने को मिल जाएगा, आपको इसमें tilt and telescopic steering adjustable आपको देखने को मिल जाएगा। जो कि आपकी ड्राइवर सीट है वो आपकी फोर वे पे एडजस्टेबल रहेगी। जो आपका क्लस्टर मीटर रहने वाला है वो आपका डिजिटल रहने वाला है विद माइलेज इंडिकेशन के साथ। और इसमें आपको ब्लोअर का ऑप्शन मिल जाता है, एसी का भी आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सब एक बार मैं फिर से आपको जो इसका एक्स शोरूम प्राइस है उसके बारे में बता देता हूँ। इस, इसका एक्स शोरूम प्राइस आपका तैंतीस लाख सतवंजा हज़ार इसका एक्स शोरूम प्राइस है और आपको छब्बीस लाख छियासी हज़ार इसकी डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। I am sorry, छः लाख इकहत्तर हज़ार आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ती है इसकी, जो कि मंथली आपकी ईएमआई बनेगी तिरसठ हज़ार इसकी मंथली आपकी ईएमआई बनती है। इसमें आपका छब्बीस लाख का लोन हो जाता है। अगर आपको किसी भी गाड़ी के बारे में जानना है तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलना और कमेंट करके ज़रूर बताना आपको किसी भी गाड़ी के बारे में, किसी की गाड़ी के प्राइस जानना है, किसी की गाड़ी की माइलेज जाननी है, कोई भी गाड़ी हो, एलपीटी हो, cowl हो, कोई भी एसएफसी हो, 407 वगैरह, कोई भी सभी गाड़ियों के बारे में आपको मैं पूरा डिस्कस करके बताऊंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलना। इसी तरह मैं आपके लिए वीडियो और लाता रहूँगा एलपीटी हैवी ट्रक के बारे में।